ପଢ଼ଉଛି ମୁଁ ଏବେ। ମୁଁ।
हाय, मैं रुपेश कुमार सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं Vanik के यूट्यूब चैनल में। देखिए, आप सभी को पता होगा कि रिसेंटली आपका टोक्यो 2020 ओलंपिक गेम का समाप्ति हुआ है, तो क्यों ना क्यों ना एक वीडियो ओलंपिक इंडियन विनर्स के ऊपर लाया जाए। तो आज का जो हमारा वीडियो होगा वो रहेगा, याद रखिएगा, इंडियन Olympic Winners के ऊपर, यानी अभी तक जो जो आपके इंडियंस और या फिर आपका जो टीम वो हो गया कि इंडिविजुअल हो गया, जो भी आज तक इंडिया ने मेडल जीता है ओलंपिक में, उस वीडियो को लेकर मैं आज आया हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जो सबसे पहले इंडियन जिन्होंने आपका ओलंपिक में भारत का नाम रोशन किया था वो थे, याद रखिएगा, आपका नॉर्मन प्रिचर्ड, जिन्हों जिसने आपका, याद रखिएगा, 1900, जी हाँ, 1900 के पेरिस ओलंपिक में इंडिया को सिल्वर मेडल जिताया था आपका मेंस 200 मीटर एंड 200 मीटर हर्डल्स में। नेक्स्ट, उसके बाद आपको पता होगा इंडियन हॉकी टीम का एक गोल्डन पीरियड चल रहा था, तो उसी गोल्डन पीरियड में शुरू करते हैं। देखिए, सेकंड हमने इंडिया ने जो मेडल जीता था ओलंपिक में, वो जीता था हमारे इंडिया के मेंस हॉकी टीम ने, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, याद रखिएगा, एम्स्टर्डम के 1928 ओलंपिक गेम्स में। अगेन हमारे इंडियन हॉकी मेंस टीम ने अगेन गोल्ड मेडल जीता था आपके लॉस एंजलिस के 1932 ओलंपिक गेम्स में। Again our Indian hockey men's team gold medal in Berlin 1936 Olympic game. अच्छा, इसके बाद क्या हुआ था, देखिए, due to the second world war Olympic game जो कि हर चार साल में ऑर्गेनाइज होता है, उसको क्या किया गया था, पोस्टपोन किया गया था। और उसके बाद का जो ओलंपिक गेम हुआ था वो हुआ था, याद रखिएगा, आपका 1948 में। वहां पे भी हमारी मेंस हॉकी टीम ने गोल्ड मेडल जीता था, जो कि ऑर्गेनाइज हुआ था, याद रखिएगा, आपका लंदन में। Again our Indian men hockey team gold medal in Helsinki 1952 Olympic games. अच्छा, यहां तक देखिए नॉर्मन प्रिचर्ड ने इंडिविजुअल मेडल जीता था, उसके बाद कोई भी आपको इंडियन देखता, इंडियन इंडिविजुअली आपको मेडल जीता हुआ नहीं दिखेगा। जितना भी मेडल जीता था आपके मेंस हॉकी टीम ने जीता था। लेकिन 1952 के हेलसिंकी ओलंपिक में हमारा एक ब्रोंज मेडल आया था, जो कि जीता था, याद रखिएगा, आपका केडी जादव ने in the field of wrestling. Again our Indian hockey men's team gold medal in Melbourne 1956 Olympic games.
Next, Indian hockey men's team silver medal in Rome 1960 Olympic Games. Again, Indian hockey men's team gold medal in Tokyo 1964 Olympic Games. Next, Indian hockey men's team bronze medal in Mexico City 1968 Olympic Games. Next one is your Indian hockey men's team bronze medal in Munich 1972 Olympic Games. Again, our Indian hockey men's team gold medal in Moscow 1980 Olympic Games. Next, हमारा इंडिया का पहला टेनिस मेडल हमारे पास था, जिसको हमने जिताया था, याद रखिएगा लिएंडर पेस ने, जो कि हमारा ब्रॉन्ज मेडल था, ये जीता था उन्होंने अटलांटा के 1996 ओलंपिक गेम में। देखिए यहां तक जितना भी मेडल था ये तो या फिर टीम जीत रहा था या फिर क्या जीत रहा था, कोई मेंस कैटेगरी में आ रहा था। लेकिन पहला वोमेन्स जिन्होंने आपका इंडिया को मेडल जिताया था वो तो याद रखिएगा आपका कर्णम मलेश्वरी, जिन्हों जिनको ब्रॉन्ज मेडल मिला था 54 केजी वेट लिफ्टिंग में, जो कि ऑर्गेनाइज हुआ था आपका सिडनी 2000 में। ठीक है, सिडनी 2000 में कर्णम मलेश्वरी 54 केजी वेट लिफ्टिंग में bronze medal, first Indian women to get medal in Olympics. Next, Rajyavardhan Singh Rathore, आपने सभी ने नाम सुना होगा उनको, राज्यवर्धन सिंह राठौड़, जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता था आपका men's double trap shooting Athens 2004 में। Next one is your Abhinav Bindra, सबने नाम सुना होगा अभिनव बिंद्रा, जिन्होंने आपका गोल्ड मेडल जीता था men's 10 metre air rifle shooting, जो कि ऑर्गेनाइज हुआ था बीजिंग 2008 में। बीजिंग 2008 ओलंपिक हमारे लिए अच्छा गया था क्योंकि हमने वहां पे टोटल 3 मेडल जीता था। पहला तो अभिनव बिंद्रा का, दूसरा विजेंद्र सिंह जिन्होंने आपका ब्रॉन्ज मेडल जीता था आपका बॉक्सिंग कैटेगरी में, क्लियर। एंड और एक थे हमारे सुशील कुमार जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था आपका मेंस 66 केजी रेसलिंग में, और ये भी उन्होंने जीता था आपका बीजिंग 2008 के ओलंपिक गेम में। अभी आपको बता दूं जानकारी के लिए कि विजेंद्र सिंह बॉक्सिंग को छोड़ चुके हैं और वो प्रोफेशनल बॉक्सिंग की तरफ चले गए हैं। और जहां तक सुशील कुमार को पता होगा, recently he was in jail due to some murder और एनीथिंग। नेक्स्ट, उसके बाद आते हैं हम लोग आपके लंदन के 2012 ओलंपिक में। ये साल भी हमारे इंडिया के लिए बहुत अच्छा साल गया था। यहाँ पे गगन नारंग, गगन नारंग ने याद रखिएगा ब्रॉन्ज मेडल जीता था आपका men's 10 metre air rifle shooting में। अगेन हमारे Sushil Kumar silver medal men's 66 KG wrestling. Next one is your again Vijay Kumar silver medal men's 25 metre rapid pistol shooting. And Mary Kom bronze medal boxing London 2012 Olympic game. Next आते हैं देखिए हम लोग लंदन ओलंपिक गेम में और कुछ ऑर्डर हैं, जैसे कि योगेश्वर दत्त, उन्होंने जीता था आपका मैन 60 केजी रेसलिंग में आपका bronze medal. Next one is your our badminton queen Saina Nehwal, जिन्होंने आपका ब्रॉन्ज मेडल जीता था वोमेन्स सिंगल बैडमिंटन, जो कि आपका लंदन 2012 में। तो लंदन 2012 आप लोग बोल सकते हो एक अच्छा साल था हमारा इंडिया के लिए, लेकिन लन आपका जो 2016 के जो रियो ओलंपिक में थे वहां पे इंडिया ने मात्र दो मेडल जीता था। कौन थे वो दो मेडल? तो एक था आपका पीवी सिंधु का सिल्वर मेडल, और जो कि बैडमिंटन के कैटेगरी में आया था, और एक था साक्षी मलिक का ब्रॉन्ज मेडल जो कि आपका 58 केजी रेसलिंग में आया था। तो 2016 का जो रियो ओलंपिक था वो हमारे बोल सकते हो आप इंडिया के लिए अच्छा साल नहीं था। तो इसके बाद क्या हुआ, गवर्नमेंट का बहुत सारा क्रिटिसाइज हुआ। गवर्नमेंट ने क्या किया, बहुत सारा स्कीम निकाला टू प्रमोट द स्पोर्ट्स, जैसे कि आपने नाम सुना होगा खेलो इंडिया, ठीक है। उसके बाद आपका जो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री था उसका नाम भी चेंज किया गया। तो बहुत सारे ऐसे स्टेप लिए गए जिसके तरह हम लोग क्या कर सकते हैं, ओलंपिक में कुछ ज्यादा मेडल जीत सकते हैं, जिसका रिजल्ट आपको देखने को मिला 2020 के टोक्यो ओलंपिक में। देखो 2020 में ऑर्गेनाइज नहीं हुआ था due to the corona virus, ये 2021 में ऑर्गेनाइज हुआ था, बट फिर भी इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टोक्यो 2020 ओलंपिक गेम ही बोलते हैं। तो यहाँ पे इंडिया ने कुल याद रखिएगा टोटल सात मेडल जीता था, जो कि अभी तक का रिकॉर्ड है। इंडिया ने कभी भी सात मेडल आपका ओलंपिक में नहीं जीता था। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मीराबाई चानू, जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता था आपका वोमेन्स 49 केजी वेट लिफ्टिंग में। Next one is your Lovlina, जिन्होंने आपका ब्रॉन्ज मेडल जीता था बॉक्सिंग में। उसी प्रकार से आपका PV Sindhu again bronze bronze medal badminton. Ravi Kumar Dahiya silver medal 57 KG free style wrestling. Next one is your बहुत साल के बाद, ठीक है, बहुत साल के इंतजार के बाद हमारी मेंस हॉकी टीम ने अगेन अपना जो बोल सकते हो मेडल का जो तालिका था उसको खोला और ब्रॉन्ज मेडल जीता था हमारी मेंस हॉकी टीम ने। आप लोग बोल सकते हो जो वोमेन्स हॉकी टीम थी उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया था वहां पे। Next one is your Bajrang Punia, जिन्होंने आपका ब्रॉन्ज मेडल जीता था, याद रखिएगा 65 केजी रेसलिंग में। और finally the golden boy Neeraj Chopra, जिन्होंने एथलेटिक्स में हमारा इंडिया का अभी तक का जो सपना था मेडल जीतने का, उसका खाता खोला by winning gold medal in javelin throw. So it is all about, you can say that the data of Indians who won the Olympic Games. आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि 2024 का जो ओलंपिक गेम होने वाला है वो होगा आपके पेरिस में। तो शेयर कीजिए ये इंपॉर्टेंट वीडियो अपने दोस्तों के साथ और जुड़े रहिए Vanik के यूट्यूब एंड Smart Classes के साथ। Thank you so much.